और बड़ी खबर लेबनान से आ रही है हिजबुल्ला चीफ हसन नस्रल्ला ने इसराइल को अंजाम भुगतने की धंकी दे दिये है हिजबुल्ला ने इसरेल के खिलाफ 60 से ज्यादा गोले दाग दिये हैं हमाज के डेपिटी चीफ अरूरी के मारे जाने के बाद नस्रल्ला इसरेल से बदला लेने की प्रतिग्याली है नमबर वन चानल का ये नमबर वन शो साजश आप देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ सपना शुक्ला साजश में हमाज सबसे पहले बात हिजबुल्ला की करने वाले हैं जिसको लेकर बड़ी खबर मिल रही है हिजबुल्ला चीफ हसन नस्रल्ला ने इसरेल के खिलाफ आक्शन लेने की बात कही और इसे देखते हुए हिजबुल्ला की लड़ाके ही बहुत जादे डरे हुए हैं इन लोगों को डर है कि अरूरी को जिस तरह से इसरेल ने बेरूत में घुस कर मारा कई नस्रल्ला का भी वही हशना हो जाए नस्रल्ला को मार डालेगा इसरेल हसन नस्रल्ला इसरेल का दुश्मन नमबर थो हिजबुल्ला का चीफ इसरेल के खिलाफ नस्रल्ला ने हमले का ताजा ओर्डर जारी किया है इस ओर्डर के बाद हेजबुला के लड़ाकों ने इसरेयल पर 60 रॉकेट दागे हैं अमस फी अद्वान इसराइली इन फादिह अला दाहियत जनूबियती लगए हैं हसन नसरला जिस तरह से आक्शन में हैं उसे देख कर लगता है कि इसरेयल ने नमबर टू टार्गेट सेट कर दिया है हमास का खात्मा करते करते इसरेयल लबनान में हेजबुला के लड़ाकों को चुन-चुन कर मारने बाला है नसरला खुलम-खुला इसरेयल की ताकत को चैलेंज कर रहा है बदला लेने की धमकी दे रहा है जी बतला उस हमास के नेता के मारे जाने की जो लिबनान में च्छिप कर बैठा था इसरेल की सेना ने हमास के इस लीडर की तलाश की और मिलते ही बेरूत में मौत की नीम सुला दिया मौत हु कतलन वाला यद मन अला यद कतलत इल अन्पिया वहदा हुआ हाल शुहदाइना फि यादी लए यहम मा लहु सिला ऐदम बिल्मुनासबा मा हसल अल्योम फी जवाविल मौकद ताहर आपको आगे दिखाएंगे कि हेजबुलास संगठन ने इसरेल की गुरूत से बचने के लिए कौन सी प्लैनिंग की है लेकिन उससे पहले यह जानना बहुत जरूरी है कि जब नसर अल्ला ने कहा कि इसरेल को छोड़ेंगे नहीं तो इसरेल ने क्या प्रदिक्रिया दी है जवाब में इसरेल ने कहा है कि हमले में हमास के हुप प्रमुख की मौत लिबनान पर हमला नहीं था हमास के नत्रितों के खिलाफ की गई एक सर्जिकल स्ट्राइक में साले अल अरूरी की मौत हो गए 2006 के बाद ये पहली बार है जब इसरेल की फौज लिबनान में घुसी और अरूरी को मार डाला हिजबुल्ला के लिए ये बेहद शर्मनाक है कि उसके रहते हुए इसरेली सेना उसके इलाखे में घुसकर उसके चाहेते अरूरी को मार डाला हसन नसरल्ला के बारे में आप जानेंगे तो आपको अन्दाजा लगाने में मुश्किल नहीं होगी कि अब नसरल्ला का अगला कदम कितना खून बहाने वाला होगा म YOU हुए वाला है कि वएस कितना नहीं है अन्दाओ वियु झाझा उ समā्न सहर्थ वैसल्मतार है कि उसके पुएाने में अन्यान को अरूणार है तुमियान बिलाज़ा हाउलाग शुहदाग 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 नफस तवीक नफस अलकदीया सालेह अल-अरूरी हमास के टॉप कमांडरों में एक था और इस्रैली सेना के हिट लिस्ट में शामिल था 57 वर्श ये अरूरी लेबनान में निर्वासन की जिंदगी बिता रहा था इस्रैली सेना को काफी दिनों से इसकी तलाश थी अरूरी बिछले चार वर्शों से आईडियाफ के निशाने पर था मौका मिलते ही अरूरी को इस्रैली सेना ने मार डाला कहा जा रहा है कि अरूरी इस्रैल के डून हमले में मारा गया अरूरी हमास और हिजबुल्ला के बीच एक कड़ी था अरूरी के संपर्क सूत्रों के चलते ही हिजबुल्ला उसका खुल कर समर्थन करता रहा लेकिन इस्रेल ने नस्रला के सबसे करीबियों में से एक कुमार उसे बहुत बड़ा जटका दे दिया है लेहाज़ा नस्रला बदले की आग में जल रहा है इस्रेल के भैसे नस्रला बाहर सार्वजनिक रूप से नहीं देखता लेकिन उसके बारे में जो जानकारी है वो ये है कि हसन नस्रला एक शिया आले मतलब धार्मिक विद्वान है जो लेबनान में हेजबॉल्ला ग्रुप के प्रमुक है इस प्रमुक को इस समय लेबनान के सबसे एहम राजनितिक दलों में गिना जाता है जिसकी अपनी सशस्त्र विंग भी है हसन नस्रला लेबनान के साथ साथ दूसरे अरब देशों में भी लोग प्लिया है इरान और अली खामनेई के साथ बहुत निकट के और विशेश संबन्द है हिस्बॉल्ला को अमेरिका की ओर से आतनक्वादी संगचनों की सूची में शामिल किया गया है हिस्बॉल्ला का मकसद इस्रेल की वरबादी है इस्रेल भी हिस्बॉल्ला को हमास से ज्यादा शक्तिशाली दुश्मन मानता है ये भी क्लियर है कि बिना हेजबुला के सफाय के या किसी शांती समझोते के इसरेल चेहन से नहीं जी पाएगा क्योंकि हेजबुला इसरेल के खिलाफ खामले करने से बाज नहीं आएगा हेजबुला के पास हथियारों का बहुत बड़ा बंडार है जिसमें ऐसी मिसाइले शामिल है जो इसरेली इलाकों में दूर तक हमला कर सकती है इसके पास हजारों प्रशिक्षित लड़ाके हैं इसरेल के मताबिक हेजबुला के गरीब 45,000 लड़ाके हैं हेजबुला के पास 1,20,000 से 1,30,000 मिसाइले हैं इन में तमाम लंबी दूरी तक मार करने वाली भी शामिल है। इसके अलाबा हेजबुल्ला के पास एंटी टैंक हतियार, मानो रहे ट्रोन, एंटी शिप मिसाइले और हवाई रक्षा प्रणाली मौजूद है। जाहिर है, इसरेल को गाजा से भी ज्यादा मुश्किल आएगी अगर हेजबुल्ला के खिलाफ युद्ध का ऐलान किया तो, लेकिन मुश्किल है कि हेजबुल्ला को रोकने के अलाबा इसरेल के पास दूसरा कोई विकल्प नहीं है। यही वज़े है कि इसरेली प्रधान मंत्री वेनेमिन नेतन्याहु ने कह रखा है कि अगर हेजबुल्ला इस विवाद में दूसरा मूर्चा खोलता है तो उसको और कल्पनी जबाब दिया जाएगा। इसरेल के वक्त हेजबुल्ला के साथ खड़ा होगा। हेजबुल्ला का समर्थन करता है। भूती विद्रोहियों का साथ देता है। हमास को हथियारों की सप्लाई करता है। लेहाजा ये बात तो बहुत साफ है कि इसरेल को फाइनली इरान से ही दो-दो हाथ करना होगा। तब ही इसरेल को सुकून मिलेगा। लेकिन ये भी ध्यान देने वाली बात है कि इरान अब सत्तर के दशक वाला इरान नहीं है। उसके पास भी कहा जाता है कि पर्माणू बम है। अब ध्यान दीजे कि हेजबुल्ला के चक्कर में कैसे इरान और इसरेल के बीच पर्माणू युद छिड़ सकता है। लेबनान और हेजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला के बास लड़ाके हैं। इरान का समर्थन है, हथियार है। लेकिन घौर करने वाली बात है कि पूरा लेबनान हेजबुल्ला के साथ नहीं है। पूर युद लेबनान के लिए विनाशकारी होगा और इसके लिए जनता का समर युद्ध, सशस्त्र गोटों के भीच आंत्रिक लड़ाई, इस्रेल के साथ संघर्ष और पडोसी सीरिया में युद्ध के चलते, मुश्किलों से गुजरती रही है, 60 लाग के आबादी वाले इस देश के पास, इस्रेल सरीखे कुछ भी ऐसा नहीं है, कि वो इस्रेल और अम करने के लिए मजबूर हुए है, लेकिन हेजबुल्ला इस तरह के पलायन से इस्रेल के खिलाफ हमला बंद नहीं करने वाला, लेपनान और इस्रेल के बीच की दुश्मनी भी नहीं नहीं है। जबकि 165 इस्रेली मारे गए थे, 7 अक्टूबर 2023 के हमले से पहले इस्रेल लेपनान बॉर्डर करीब करीब शांती रहा, कभी कभार लेपनान की दरब से इस्रेल में ड्रोन और रॉकेट से हमले होते रहे, जबकि इस्रेल ने 2007 से 2022 तक 22,000 बार लेपनानी वायुसीमा का उल पूरी को बेरूत में घुज कर मारना इसी कड़ी में है, यही कारण है कि हमास के नेता कभी कदर, कभी इरा, तो कभी लेपनान में ठेकाने बदल कर अपनी जान बचा रहे हैं, दूसरी तरफ इस्रेल की खुफिया एजेंसी मोसाद में इन सारे नेताओं को ट्रैक करने के अपनी कीमे लगा रखी है, कतर और इरान में हमास के नेताओं पर हमले से युद्ध बढ़क सकता है, लिहाज़ा इस्रेल हमास के नेताओं के लिबनान जैसे देशों में आने का इंतजार करता है, ऐसा ही हमास के डिप्टी चीफ अरूर के साथ भी हुआ, जब तक कतर में अपनी था, सुरक्षित था, लेकिन एरान से होता हुआ जब लिबनान पहुँचा तो ड्रोन हमले में मारा गया, इस्रेल का मैसेज लाउड एंड क्लियर है, कतर और इरान से अभी उलजना नहीं, हिजबुल्ला, हमास और हुथी को शोड़ना नहीं खबर के मताबिक पिछले 24 घंटे में इस्रेली सेना ने जमीन और आकाश से पूरे गाजा पर भयानक हमले किये हैं, फिलस्तीनी प्रशासन के मताबिक इस्रेली हमलों में गाजा में 100 से ज्यादा फिलस्तीनियों की मौत हुई है, जबकी करीब 300 फिलस्तीनी गायल हो चुके बीते 24 घंटे के अंदर इस्रेल ने पूरी गाजा पट्टी में कोहराम मचा रखा है, हाला कि हमास ने ये दावा भी किया है कि इस्रेली सेना को भारी नुकसान पिछले 24 घंटे में पहुचाया गया है अब ये लगबग तै हो चुका है कि साल 24 गाजा के लिए काल बन कर आ गया है, भारी नुकसान जहलने के बाद इस्रेली सेना बुरी तरीके से बुखला गई है हम आज से इस वक्त मद्ध गाजा, दक्षनी गाजा के खान यूनिस में इस्रेली सेना पर भीश्चन हमले शुरू कर दिया है गाजा काल साल दोहजार चौबेस गाजा युद्ध को लगभग तीन महीने होने जा रही है लेकिन अभी तक इस्रेल की आईडियाफ गाजा से हमास लडाकों का सफाया नहीं कर पाई है हलाकि पिछले 36 गंटों में इस्रेली सेना ने हमास के लडाकों के साथ साथ 200 से जादा फिलस्थीनियों को माग डाला है हैरानी की बात तो ये है कि इस्रेयली सेना पर पिशले दो हफ़तों से अचानक हमास के लड़ाकों ने उत्तरी घाजा और दक्षणे घाजा में जबर्दस्थ हमले शुरू कर दिले हैं साल के आखिरे दिन 31 दिसम्बर 2020 को हमास की तरब से जारी किये गए इस वीडियो को देखिए जिसमें हमास के लड़ाके इस्रेयल के टैंक पक्तर बंद लड़ाकों वाहनों पर बेहद पास से हमले कर रहे हैं हलमेट पहन रही है टैंक टैंकों का खबरस्तान घाजा 31 दिसम्बर 2020 को हमास की तरब से जारी इस वीडियो को देखिए जिसमें हमास लड़ाके बेहद करीब से इस्रेयली टैंक के उपरी हिस्से पर सीधा हमला कर रहे है हमास का दावा है कि यह हमला इस्रेयली टैंकों पर दक्षनी गासा के खान योनस में किया गया है हमास का दावा है कि यह हमला 30 दिसंबर 2020 को इसरेली टैंकों पर हुआ है इसरेल के टैंकों पर चुन चुन कर हमले हो रहérence है क्योंकि इसरेल का परट्खावा टैंक हमास और घाजा का काल बन चुछा है इस्रेल इनी टैंकों से अब तक 800 से जादा सुरंगे तबाह करने में मदद कर चुका है यही वज़े है कि अब हमास इस्रेल के टैंकों पर बेहद पास से हमले कर रहा है कई बार तो मुश्किल से 20 से 25 फेट की दूरी से हमास हमले कर रहा है हमास के रॉकेट इस्रेली टैंकों के हैच वाले यानि उपरी हिस्से पर सीथा हमला कर रहे है जिसकी वज़े से टैंक बरबाद हो रहे है अब हमास की तरब से जारी ये वीडियो देखिए जिसमें हमास के लड़ा के घाजा में कविस्तान बन शुके इमार्तों के पीछे से इस्रेली सेना पर हमला कर रहे है दावा किया जा रहा है कि इस हमले में कई इस्रेली सेनिकों की भी मौत होई है इसी तरह से हमास ने 28 दिसंबर 2023 को इस्रेली सेना पर मध्य घाजा में प्यूरिस्ट शरनार्थी शिदर इलाके में इस्रेली सेना पर हमला किया है टैंक और पैदल सेना पर हमास इसी तरह से हमला कर रहा है दावा किया जा रहा है कि इस सिलाके में अभी भी इतनी जादा सुरंगे बची हैं जहां से अचानक हमास के लड़ाके हमले कर रहे हैं इसी तरह से हमास के लड़ाकों ने 27 दिसंबर 2023 को एक ही हमले में 12 से जादा इसरेली सेनिकों को मारने का दाबा किया है हमास का ये वीडियो किस जगह का है ये तो नहीं पता लेकिन वीडियो में इसरेली सेना पर हमास के लड़ाकों के हमले साफ देखे जा सकते हैं यही वज़े है कि इस्रैली सेना के मर्धावा टैंक के उपर शील्ड लगाई जा रही है ताकि टैंकों को तबाह होने से बचाया जा सके है अब तक इस्रैल के 480 से जादा सैनिक मारे जा चुके है इसकी सबसे बड़ी वज़े हमास के वो सुरंगे हैं जो अभी तक इस्रैल तबाह नहीं कर पाया है हाला कि नेतनियाहू पिछले हबते गाजा पहुँच गया थे और उन्होंने इस्रैली सेना के कमांडर्स और सैनिकों के बीच काफी वक्त बिताया नेतनियाहू ने साफ कह दिया है कि अब किसी भी कीमत पर गाजा युद्र नहीं रुकेगा चाहें भाले ही गाजा युद्र लंबा चले अगर हम गाजा में फिलिस्तीनियों और हमास के लड़ाखों पर नज़र डाले भूके, प्यास, बीमारी और बमों के हमलों ने गाजा में फिलिस्तीनियों को साखशात नरक में पहुचा दिया है जरा ये आंखडे देखिए 7 अक्टूबर से अब दग गाजा में इसरेली सेना ने 22,000 से जादा हमले किया है जिसकी वज़े से गाजा की 70 फीजदी इमारतें हंडर हो चुकी है यूएन के आंकडों के मताबिक पूरे गाजा पट्टी में 3,55,000 से जादा इमारतें तबाह और बरबाद हो चुकी है जिसमें कोई रह नहीं सकता है इसके अलाबा सकूर, कॉलेज के 370 से जादा इमारतें पूरी तरह से इसरेली हमलों में जमीन में दफ़न हो चुकी है जो इसरेल के खौफ़नाक हमलों का जन्दा सबूत है 7 अक्टूबर 2023 से अब तक घाजा पट्टी में इसरेली सेना ने हमास के ठिकानों पर जबरदस्थ हमले किये हैं जिसकी वज़े से 230 से जादा मस्जिदें और पूजा घर घाजा पट्टी में तबाह और बरबाद हो चुकी है घाजा में सबसे भीशन और दखनाक हमले इसरेल ने अस्पतालों पर भी किये हैं क्योंकि इन्हीं अस्पतालों के नीचे हमास की दर्जनों सरंगे हमास का हेटड़कृटर और अडबे बने हुए تھे हमास इनहीं अस्पतालों की आड़ में इस्रेली सेना पर हमला कर रहा था इस्रेल ने ऐसे 36 में से 26 अस्पतालों को जबरदस्त बंबारी में दबागा डाला है घासा में रोटी के लिए लोग तरस रहें 20 से 20 लाक लोगों को रोटी नहीं मिल पा रही है क्योंकि इस्रेली सेना ने 11 बड़ी बेकरी तबाह कर डाली है पूरे घाजा में 17 लाग से जादा फिलिस्तिनी शर्वनार्थी मन चुके हैं हालात ये है कि उतरी घाजा के 90 फीसदी जनता भाग गई है अब तक के आखणों के मताबिक किस लाख 822 से जादा फिलिस्तिनी मारे जा चुके हैं जो साबित करता है कि हमास को इस्रेल पर हमले की भारी कीमत चुकानी पड़ रही है हैरानी की बाद तो ये है कि इजरेल के हमलों में मारे गए पुल फिलिस्तीनियों में से 47 फीजदी मरने वाले बच्चे ही है अन्ही हालातो को देक कर हमास, हेजबॉल्ला और एरान अब इसरेल से आर पार की जंग का ऐलान कर चुके लेकिन नेतनियाहू ने साफ चेटावनी देदी है कोई जिन्दा नहीं बचेगा लुखमीं अल करका लफ़मीं गम मिताफ लका लगा वेश अन्हीं अन्हों एननाइम बचमाइम अन्हों भुलें हमास, अन्हों रूएम थेम और एन्हों नगिया लग्मा, मामिकीं इतालेवा बड्रोम अर्थूर बमकूमों अखरीं अन्हों अन्हों इलखमीं अदसरोफ बाज़त अटिकनोलोगिया मितकदमत बियुतर उत्तरी घाज़ा पर एजरेली वायो सीना के लड़ाकों विमानों ने हजारों बम गिराना शुरू कर दिया इसरेल की कॉर्पेट बॉमिंग ने देखते ही देखते उत्तरी घाज़ा में इमारतों को जमीन में दफन कर दिया यहां तक कि उत्तरी घाज़ा में इसरेली सेना ने मरकावा टैंक से हमले शुरू कर दिये इस्रैली डिफिन्स फोर्स की रीड मरकावा चैन पर हमास के लड़ाकों ने भी जबरदस्ट पलटवार किया और कई दर्जन टैन लगभग 90 दिन की जंग में दबा कर दिये हमास के लड़ाकों ने सुरंगों से निकल कर उत्तरी घाजा में हमले किये इस्रैल ने लगभग 90 दिन की जंग में हमास के टॉप कमांडर्स को चुन-चुन कर मारा है अब तक 100 के करीब हमास के कमांडर मारे जा चुके हैं लेकिन जिस तरह से हमास घाजा में पलटवार कर रहा है उससे साफ हो चुका है कि साल 2024 घाजा के लिए बहुत विनाशक साबित होने जा रहा है बड़ी कबर आपको बता दें इरान ने का है कि वो किरमान में हुए आतल की हमले का जवाब जल्दी देगा इरान ने इस हमले के लिए इसरेल और अमेरिका को दोश्टी ठेराया है इस हमले की जम्मेदारी आईस आईस ने लिए है किर्मान में आत्मगाती धमाके हुए थे जिसमें मरने वालों की तादाद एक यान में पहुँच चुकी है इरान ने कहा कि वो इस हमले के लिए जम्रदार ताक्तों को छोड़ेगा नहीं तो आपको बता दें कि किस तरीके से किर्मान की ओर से ये पूरा बयान सामने है अब इरान ने अब तक जो भी धमकी दी उसे इसरेल और अमेरिका बहुत ज़्यादा परेशान है यमन का मिलीशिया हूती अब इरान की इसी इरादे को पूरा करना चाहता है पूती में द्रोहियों ने अमेरिका से कह दिया है कि अगला हमला बहुत खतरनाक होगा वह अमेरिका कैसे बचेगा इसके लिए वो भारत के कमांडो ओपरेशन से बहुत कुछ सीख सकता है ये वो वीडियो है जिसे देखकर बाइडन हिम्मत जोटा सकते हैं ये वो वीडियो है जो अमेरिका का डर खत्म कर सकता है ये वो वीडियो है जिसे देखकर भारत पूरी दुनिया के सामने मिसाल बन गया है ये वो वीडियो है जिसे देखकर अमेरिका के मशूर सील कमांडो भारत के मारकोस कमांडो से सीख सकते हैं देखिए कैसे भारतिय नेवी के कमांडो एक अगवा हुए जहाज की तरफ बढ़े कमांडो जहाज पर सबार होते हैं और चारों तरफ फैल जाते हैं एक एक कोने की तलाशी लिजाती है जहाज पर कपज़ा करने वालों को ललकारा जाता है और फिर ऑपरेशन जीत लिया जाता है पूरी खबर ये है कि भारती नौसेना के मारकोस कमांडो ने सिर्फ दो घंटे के अंदर एक कारगो जहाज को मुसीबत से बचा लिया मारकोस यानी मरीन कमांडो इस फोर्स ने सोमालिया के समुद्री लुटेरों में दहशत पैदा करती भारत के इस कमांडो टीम ने ऐसा ओपरेशन चलाया कि समुद्री लुटेरे भाग खड़े हुए और कारगो जहाज पर बंधक बनाये गए 21 लोग छोड़ा लिये गए इस कमांडो ओपरेशन में भारती नौसेना ने उत्तरी अरब सागर में लाइबेरिया के जंडे वाले मर्चंट शिप एमवी लीला शिप को बचा कर दिखाया है इस कमांडो ऐक्षन में इंडियन नेवी के स्पेशल समुद्री कमांडो फोर्स मार्कोस पूरी दुनिया को बता रही है कि समंदर में दुश्मनों से कैसे लड़ा जाता है ये जान की बाजी लगाने जैसा है दुश्मन की गोलियों का सामना करने जैसा है भारत ने इस जहाज को बचाने के लिए पूरी ताकत लगा दी लाइबेरिया के जंडे वाले मर्चंट शिप M.V. लीला शिप को बचाने के लिए सिर्फ मार्कोस कमांडो ही तैनात नहीं किये गए इसमें P-8I टोही विमान भी शामिल रहा, इसमें अमेरिका से ही खरीदा गया MQ-9B प्रेडेटर ड्रोन भी शामिल हुआ ओप्रेशन से पहले ओप्रेशन के दौरान जहाज पर बराबर नजर रखी गए और फिर जब भारत के मार्कोस में M.V. लीला जहाज पर चड़ाई की तो जीर भारत की हो ज़ी इस जहाज के आसपास कहीं मतलब पांच-छे दाउज और फिशिंग बोर्ट्स होगे रहे थे तो उनका भी डिटेल्स होगे रिकॉर्ट किया गया तो इससे उनका confidence था कि pirate attack हो है और कोई जनकर ही नहीं था कि pirate on board है नहीं है इसके बारे में ज़्यादा information नहीं था क्योंकि crew स्रेडल के अंदर थे और उनको भी ज़्यादा information नहीं था तो इतने में हमने decide कि जैसे second PA tie जाके इसको जो first PA tie है उसको on the spot relief करेगा और उसके बाद एक sea guardian भी जाएगा ताकि वो situation को monitor करे और वीडियो अगर हमें relay कर सके सवाल है कि ऐसी हिम्मत अमेरिका क्यों नहीं दिखा पाया जो इस वक्त लाल सागर में मौजूद होने के बावजूद यमन के हूथी विद्रोहियों से घबराया हुआ है क्या अमेरिका के seal कमांडो भारत के marcos कमांडो से कमजूर है क्योंकि यहां तो marcos कमांडो ने दो घंटे में operation करके दिखाया है भारत ने हर technology और military power का इस्तिमाल करके समुद्री लोटेरों को डरा दिया भागा दिया अमेरिका तो खुद को सुपर पावर कहता है आखिर उसका केरिया हूथी विद्रोहियों को देखकर लाल सागर से क्यों भाग गया जब घाजा में इस्रेल की बंबारी चल रही है जब लेबनान बॉर्डर पर इस्रेल और हेजबुल्ला की टककर हो रही है कि क्या अमेरिका यमन के हूथी विद्रोहियों से डर गया है ये सावाल इसलिए क्योंकि उसके फैसले तो यही साबित करते है इस वक्त अमेरिका को इशिया के तीन इलाकों में चैलेंज बिन रहा है इस वक्त हूथी वित्रोही लाल सागर में इसरेल से जुड़े जहाजों को टार्गिट बना रहा है इसलिए अमेरिका ने अपनी नौसेना लाल सागर में तैनात की होई है यमन के हूथी विद्रोहियों ने कह दिया है कि जो भी लाल सागर में अमेरिका के साथ आएगा उस पर हमला जरूर होगा हूथी विद्रोहियों के टार्गेट दो है पहला है इसरेल और दूसरा है अमेरिका हूथी विद्रोयों ने इसरेयल के शिप को टार्गेट करना शुरू कर दिया है वो अमेरिका को भी अपना दुश्मन नंबर दू मानता है अमलियत इस्तिहदाफ लिसफीनत सी इम ए सी जी इम तेज कानत मुट्जिहा इला मुवानि फलस्तीन मुछतला हूथी विद्रोही लगातार इसरेयल पर हमला कर रहे है वो क्रूस मिसाइल भी फायर कर रहे है बैलिस्टिक मिसाइल से भी इसरेयल के दक्षने इलाके पर अटेक कर रहे है साथ में इसरेयल और अमेरिका को लगातार धमकिया दे रहे है यमन के हूथी विद्रोहियों ने 15 देशों को ललका रहा है यानि हूथी विद्रोहियों ने 15 देशों से युद्ध लड़ने की तैयारी कर ली है इसमें अमेरिका और इस्रेल के अलावा आस्ट्रेलिया है, कैनेडा है, बैरीन है यूरोप के बेलजियम, डेन्मा, जर्मनी, इटली, दनीदरलंड और ब्रेटन के अलावा न्यूसिलेंड है जापान है, दक्षिर कोरिया है और सिंगापॉर भी ये अमेरिका को जबाब है, जिसने लाल सागर को हूथी प्रूफ बनाने के लिए उप्रेशन प्रॉसपेरीटी गारडियन के शुरबात की है अप्रेशन के दोब नेदों ल्ल दोल अल्दी तफसिल जुगराफीयन बेन ना वुप्स्तीन अल्मुथल्ला लिफळा मनाफ़ा मुरूर वाबूर बर्रिया लितखर्च मिएाट वालाफ लिप अल्भात जिए लिएाद अज्वाद भी फिलस्तिन जहाद मुदाद्द देखद का रोगदाद। अमेरिका ने जब से इस मल्टी नैशनल फोर्स को बनाने की पहल की है वो हूथी विद्रोहियों के टार्गेट पर आ गया है और हैरत है कि अब तक वो उनको डराने में नाकाम रहा है हूथी विद्रोहियों ने कह दिया है कि वो अब इन देशों के जहाजों को टार्गेट बना सकता है और ऐसा वो लाल सागर में करेगा ऐसा वो आदेन की खाड़ी में करेगा ये वो देश हैं जो अमेरिका के उस गड़बंधन का हिस्सा बन चुके हैं जो लाल सागर में हूथी विद्रोहियों के हमले को नाकाम करना चाहते हैं और इसके लिए ये गड़बंधन यमन पर हमला करने की भी धमकी दे रहा है दरसल अमेरिका को डर है कि लाल सागर में उसके जहाज डुबू दिये जाएंगे अमेरिका को डर है कि यमन के हूथी विद्रोहियों से उसका युद्ध शुरू हो चुका है अमेरिका को डर है कि अगर हूथी ने एंटी शित मिसाइल मारी तो उसका कैरियर डूप जाएगा हूथी विद्रोहियों से इस्रेल के बाद अब अमेरिका को भी खत्रा बढ़ गया है हूथी विद्रोही दिखा चुके हैं कि वो जहाज पर कैसे कबजा करते हैं वो कैसे इस्रेल से जोड़े जहाजों को टार्गेट कर रहे हैं ये हेलिकॉप्टर वाला ओपरेशन इसका सबूत है इस हेलिकॉप्टर के पिछले रैंप वाले दर्बाजे पर दो जंडे लगे हैं एक है यमन का जंडा और उसके नीचे है फिलिस्तीन का फ्लाइग जहाज पर हमला होता है और ये कमांडो जहाज पर कबजा करना शुरू कर देते हैं एक के 47 और बाकी हत्यारों से लैस ये कमांडो जहाज पर आगे बढ़ते हैं हेलिकॉप्टर फॉरण जहाज से ओड़ जाता है क्या हो रहा है किसी को नहीं मालत ये कमांडों जल्दी से जहाज के ब्रिज के तरफ बढ़ते हैं यानि वो जग्र जहाज से पानी के जहाज को कंट्रोल किया जाता है शिप के स्टाफ की तरफ राईफल था ये सभी हमलावर जहाज के ब्रिज में दाखिल होते हैं और फिर two member hands up करके हमलावरों के स्टीन के आगे सरेंडर कर देते हैं। शिप के ब्रिज पर कंट्रोल करने के बाद इन हमलावरों का कपजा बाकी जहाज पर होने लगता है। ऐसे हमलों को रोकने में अमेरिका और यॉरप के देश नाकाम साबित हो है। अमेरिका सुपर पावर होने के बावजूद हूथी विद्रोहिऊं का सामना नहीं कर पा रहा। यमन के हूथी विद्रोई जब किसी जहाज पर कबजा करते हैं या उस पर हमला करते हैं तो उसे चारों तरब से उनकी स्पीड वोट घेड ले दिये और फिर जहाज उनके कंट्रोल में आ जाता है। ऐसे में भारत के कमांडो आपरेशन को देखकर अमेरिका सीख सकता है। भारत ने बता दिया है कि जहाज पर कबजा हो तो कैसे लड़ा जाता है। लेकिन अमेरिका ये हिम्मत हूथी विद्रोईयों के खिलाफ दिखाने में अब तक नाकाम रहा है। और इसका खामियाजा अ पूराई जोरब भुगत रहा है। यमन के हूथी विद्रोई जो घाजा पर इसरेल की बंबारी रुपाने के लिए इसरेल के जहाजों या उसके लिए माल ले जा रहे कारगो शिप को टार्गेट कर रहे हैं। और अब उन्होंने अमेरिकी नौसेना के जहाजों पर हमला क पर इसरेल के लिए जोरब भी किया है। इसी वज़े से अब कारगो जहाज अदन की खाड़े और लाल सागर के करीब भी नहीं आना चाहते हैं। यहीं से एशिया की तरफ से यूर्प को रास्ता जाता है। दुनिया की सबसे एहम शिपिंग लेन मिसर के स्वेज कैनाल से बुजरती है। अगर इस शिपिंग लेन की तरफ लाल सागर से होता हुआ जारहा रास्ता ब्लोक हो जाता है तो ये रास्ता 6,000 किलोमेटर लंबा हो जाएगा। क्योंकि तब समुद्री जहाजों को अफरीका का चक्कर लगाकर योरप पहुँचना होगा। अगर इसरेल जाना है तो रास्ता 10,000 किलोमेटर तक जादा हो जाएगा। तीन से पांच दिन का सफर और लंबा हो जाएगा। ज्यादा फासला यानि ज्यादा लाकर, ज्यादा वर्ड और कारोबार पूरी तरफ चोपर। यही है यमन के हूथी वे द्रोहियों का ठार्केट क्योंकि व भारतीय नौ सेना का वीडियो अमेरिका के लिए एक सबक है। 1987 में बने मार्कोस बहुत ही तेजी से उपरेशन करते हैं। इन्हें अमेरिका के नेवी सील्स की तरफ पर ही तैयार किया गया था। लेकिन हैरत की बात यह है कि आज ये ऐसे ऐसे उपरेशन को अंजाम दे रहे हैं जो खुद अमेरिका लॉंच करने से खबराने लगा है। दरसल इस सुवक्त लाल सागर में बहुत आग है। इस सुवक्त लाल सागर के आसपास बहुत गुस्सा है। इस सुवक्त लाल सागर में वार जून भड़कनी की कादार पर है। अकले 48 घंटों के अंदर लाल साकर, शमन और इस्रैल के बीच इतनी चिंगारी नजर आ रही है कि पूरा पश्यमेशिया घाजा के बाद दूसरे युद में डूप सकता है घाजा में चल रही जंग के बाद दूनिया में कारोबार के लिहाज से हालात कितने गंभीर हो चुके हैं इसका खत्रा सब महसूस करने लगे हैं इस्रैल ने दुनिया के प्रेशर के सामने जुकने से मना कर दिया है लहाजा अब हूथी विद्रोही जिनकी एरान से बेहत करीबी है उन्होंने इस्रैल के शिप को टार्गेट करने का फैसला किया है वो जानते हैं कि उनके करीब से गुजरती शिपिंग ले दुनिया की लाइफ लाइन है और यहाँ पर हमला करने का मतलब इस्रैल और अमेरिका के गले पर हमला करने जैसा है देखा जाए तो अब लाल सागर में अमेरिका अकेला पढ़ गया है क्योंकि जब अमेरिका घबराया हुआ है तो बाकी छोगे देश कैसे हूथी विद्रोहियों के एंटेशिप मिसाइल का सामना करेंगे ये सवा अब बाइडन से पूछे जा रहे है अमेरिका ने जब से हूथी विद्रोहियों को टार्गट किया है उसके दस लड़ाके मार गिराए है तब से कहा जा रहा है कि खून खून हुआ लाल सागर नए वार्जोन में अब मचने वाला है महा बबंडर और बहुत बड़ी कबर आ रहे जमू कश्मी के शोपिया से या सुरक्षा बलो ने लेटेनिंट उमर पैयाज की हत्या का बंदा ले लिया है सुरक्षा बलो ने आतंकी बिलाल ईहमद भट को मार गिराया है प्योके में आतंकीयों का लांच पैड पहली बार कैमरे में कैद हुआ अलोसी के फाज से ऐसी तसमीरे मिली जिसमें पाकिस्तानी आतंकीयों के लांच पैड देखे जा सकतीा सेना दावा करती है कि लोसी की दूसरी तरफ जो गाउं है वहां के घरों को आतंकी लॉंच पैड के रूप में इस्तमाल कर रहे हैं उस एन काउंटर में टर्रिस जो था उस इसका नाम बिलाल भड़ था था वो न्यूटरलाइज हुए लेफ्टिनेंट उमर फईयाज के हत्या का बदला सेना ने ले लिया है सेना के इस अपसर की 2017 में हत्या करने वाले आतंकी को सुरक्षा बलों ने धेर कर दिया है इस तस्वीर को गोर से देख लीजे ये जम्मु कश्मीर में आतंक का बड़ा नाम था जिसे सुरक्षा बलों ने मार गिराया है नाम है बिलाल एहमद भड़ का आतंकी वारदात को अंजाम देना लशकरे तैयबा का दैशतगर आरो 2017 में लेफटिनेंट उमर फईयाज के अपहरण और हत्या में शामिल होने का इस सातंकी के गुनाहों के लिस्ट बहुत लंबी है कैसे बिलाल एहमद भड़ घाटी में आतंक का पर्याय बना ये सब बताएंगे आपको लेकन उससे पहले ये दस्वीर देखिए जगन जम्मू कश्मीर का शोपिया सुरक्षा बलों ने पूरे इलाके को घेर रखा है दोनों तरफ से अंधा धोन फाइरिंग हो रही है सामने उच आतंकी छेपे हैं आतंकियों से निपटने के लिए जवान दबे पाउं आगे बढ़ रहे हैं लेकिन इसकी फ़नक आतंकी को लग गए और जवानों पर उसने फाइरिंग शुरू कर दी जवाब में सुरक्षा बलों ने तापर तोड फाइरिंग शुरू कर दी कई घंटे तक चले ऑपरेशन के बाद सुरक्षा बलों ने आतंकी बिलाल एहमत भट को मार किरा है सुरक्षा बलों के लिए ये बड़ी कामयाबी है पोलिस को लंबे वक्त से इसकी तलाश थी जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों का आतंकियों के खिलाफ ऑपरेशन जारी है पुंच और राजौरी में हुए एनकाउंटर के बाद सेक्योर्टी फोर्स कोई चांस नहीं लेना चाहते यही वज़े है कि इस स्वक्त घाटी में लगातार सेना का सर्च ओपरेशन जारी है एक के बादे कातंकी का सेना सफाया कर रही है लेकिन असली टार्गेट तो लोसी के पार है ये तस्वीरें पुंच और रजौरी बेल्ट के दूसरे तरफ की है भारतीय सेना पुंच और रजौरी बेल्ट के दूसरी तरफ पाकिस्तान के कबजे वाले हिस्से में इन लॉंच पैड पर नजर रख रही है इन लॉंच पैड पर आतंक पाथियों की गतिवितियां अचानक तेज हो गई है सेना ने हाल ही में लॉंच पैड से घुस पैड की एक बड़ी कोशिश को नाकाम किया था तभी से पाकिस्तान के कई लॉंच पैड भारतीय सेना के रेडार पर है पुंच में लॉसी के पार पियोके में आतंकियों ने जो लॉंच पैड तयार किये हैं उनमें नल्नी का इलाका है भिंबर का ठेकाना बहुत खदरनाक है पियोके में एक लॉंचिंग पैड बखबख में है बगसर में भी आतंकियों की घुस पैड कराई जाती है से एक दम लेटिस्ट इंफोर्मेशन मिली पाकिस्तान आतंकियों को कई ग्रुप में तयार कर रहा है इसके लिए पाकिस्तान के ट्रेनिंग कैम्प कई क्लस्टर में अक्टिव है रिपोर्ट है कि पाकिस्तान की सेना ने सभी लॉंच पैड लोसी के आसपास तयार कर दिये है जानकरी ये है कि लॉंच पैड लोसी से महज कुछ किलोमिटर की दूरी पर ही बनाए गए है ताकि आतंकियों को गुसपैट में जादा वक्त न लगे सेना ने भी हर लॉंच पैट पर नजर बनाई हुई है यहां तक कि पाकिस्तान की घर गती वीडियों को इंटेलिजेंस अजन्सिया भी लगाता ट्रक कर रही है एक्सक्लोसिव रिपोर्ट यह है कि पियोके में आतंक्यों के कैम्प में कई मीटिंग हो रही है इस मीटिंग में पाकिस्तान की खोफिया एजन्सी आईएसाई के अबसरों का लगातार आना जाना है मीटिंग में कश्मीर के अंदर आतंक्वादी हमलों को लेकर बात हो रही है और खुसपैट की कोशिश तेज करने पर फोकस किया जा रहा है इस वक्त पेशावर से बहावलपूर और मुझजफराबाद के अलग अलग ठिकानों पर मुझूद है यही नहीं पाकिस्तान की तरफ से इनको हर संभव मदद मिल रही है खुसपैट से पहले इन आतंक्यों को मुझफराबाद और कोटली पहुंचा दिया जाता है आतंक्यों के यह क्लस्टर मंदशेरा में है, मुझफराबाद में है, कोटी में है और मुरीदके के साथ पहावलपूर में है मंदशेरा पाकिस्तान में है और यहां बाला कोट, गड़ी हविबुला और पतरासी में टेरर कैम्प है मुजफराबाद पियोके में है और यहाँ चेला बंदी, सवाई नाला, मुस्करा अक्सा और दुलाई नाला में टेरर कैम्प है कोटली भी पियोके में है, गुलपुर, सेंसा, बराली और दुंगी में भी आतंतवादियों को ट्रेनिंग मिल रही है पुंच और रजोरी में हुए आतंकी हमले के पीछे ऐसे ही आतंकियों और उनकी मदद करने वालों का हाथ बताया जा रहा है जम्मु कश्मीर में इस सुवक्त आतंकी संगठन टियारफ काफी एक्टिव है, यानी दर रेजिस्टेंस फ्रंट इसका ये ग्रुप लंबे वक्त से जम्मु कश्मीर में आतंकी हमलों की प्लैनिक कर रहा है, नए अटैक में जो आतंकी शामिल रहे है, उनमें जैश से लेकर लशकर और हेजबुल का कैडर एक्टिव रहा है पाकिस्तान की कमांडो दस्ते SSG को इस स्वक्त बड़ा मिशन दिया क्या है, उनका काम है आतंकवादियों को घुसपैट कराना और उनके आतंकी दस्तों को LOC के पार कराने के साथ कवर फायर देना इसके लिए पाकिस्तान की बैट यानि बॉर्डर एक्शन टीम भी काम पर लगा दी गई है, इस टीम में आतंकवादियों को अपने चीन से मंगाए गए हथियार और नाइट विजन डेवाइस भी दिये गए हैं, ताकि रात में भी घुसपैट को मुम्किन किया जा सके इस वक्त LOC पर चप्पे चप्पे पर भारत की फौज तैना थे, लिहासा भारती है सेना की पूरी घाटी पर नजर रहती है, लेकिन यहां जंगलों से घिरे कई ऐसे इलाके हैं जहाना बाड लगाना आसान है ना ही नेगरानी, कई ऐसे इलाके हैं जहां नेगरानी रखने के लिए एक बटालियन भी कम पड़ती है LOC के उस पार के ये वही इलाके हैं जहां बिलों में छिपकर पाकिस्तान के दैशतगर्दों की ठोलियां घुसपैट की ताक में रहती है एक तरह से पाकिस्तानी आर्मी बेनकाब हो गई है ये पुखता रिपोर्ट बताती है कि भारत के पास पाकिस्तान के प्लान की पूरी रिपोर्ट है ओंकारा से लेकर मुझफराबाद तर आतंकवाद के कारखानों की पूरी लिस्ट तयार हो रही है इस वक्त सेना के पास पाकिस्तान में टेरर इंफास्ट्रक्चर और ISI के बैकप की पूरी रिपोर्ट है लश्कर जैसे आतंकी संगढ़नों में लड़कों को कैसे भरती किया जाता है नौजवानों और बेरोजगारों को कैसे कॉंटेक्ट किया जाता है ISI और लश्कर की मोडस उपरेंडाई क्या है भरती के बाद लड़कों को कहां भीजा जाता है कहां और किस तरह की ट्रेनिंग दी जाती है ट्रेनिंग कौन देता है माइंड वाश कैसे होता है और फिर हच्यारों के साथ उन्हें किस रास्ते भारत भीज़े जाता है